नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी रोज की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ हमेशा की तरह एक बहुत ही यूजफुल वीडियो। इस वीडियो में आप देखेंगे ढेर सारे ऐसे नए नए kitchen tips जिसको आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा। साथ ही साथ इन सारे kitchen tips का इस्तेमाल करने के बाद आपके घर के बढ़ते हुए खर्चों पर लगेगा ब्रेक और आपके जो मुश्किल काम है वो भी आधे हो जाएंगे।
तो फिर चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की इस यूज़फुल वीडियो को। तो चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं आज का हमारा पहला यूज़फुल हैक। दोस्तों जब कभी भी हम झाड़ू लेकर आते हैं तो नई झाड़ू अक्सर कुछ टाइम बाद ही टूटनी शुरू हो जाती है। इस चीज़ से हर महिला परेशान रहती है। इसको ठीक करने के लिए कई बार हम डोरी भी बांध देते हैं, लेकिन फिर भी डोरी कई बार ढीली हो जाती है और फिर से झाड़ू निकलनी शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर आपके घर में अगर बेकार हो चुका चार्जर की वायर है तो आप इसका इस्तेमाल करिए। ये इतना मजबूत होता है कि ना ये ढीला पड़ेगा और ना ही कभी ये टूटेगा। तो मेरे पास ये बेकार पड़ा हुआ चार्जर का वायर था तो इसको मैं इस पे बहुत ही मजबूती से लपेट देती हूँ, जिससे कि मेरी झाड़ू काफ़ी लंबे समय तक बनी रहती है और जल्दी से ना टूटती है और ना ही ख़राब होती है। अगर आपकी झाड़ू भी बहुत जल्दी से लाने के बाद टूटनी शुरू हो जाती है तो आप भी इस वाली ट्रिक का इस्तेमाल करके देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। इस तरीके से बहुत अच्छे से इस पर टाइट करके इस गांठ को लगा देना है और ये जो इसकी नॉब वाला हिस्सा है ना, यहाँ पे आप थोड़ा सा आपको माचिस से पिघला लेना है और उसके बाद टाइट करके इसको ऐसे ही कुछ सेकंड तक छोड़ना है, जिसके बाद ये बिल्कुल कड़क हो जाता है और टाइट हो जाता है और ये झाड़ू हमारी बिल्कुल मजबूती से बंध जाती है। अब इसे आप आराम से अपने घर में यूज़ करिए, ये झाड़ू बिल्कुल भी नहीं टूटेगी। इसके बाद अगला यूज़फुल हैक है दोस्तों हमारा यहाँ दरवाजे को लेके। अक्सर आपने देखा होगा दरवाजे का जो बैक वाला हिस्सा होता है ना, ये कई बार दीवार पे लग के बार बार हमारी दीवार ख़राब कर देता है। आजकल कई लोग घरों की दीवारों पर भी टाइल्स लगाते हैं, तो ऐसे लगने से ना टाइल भी कई बार इस जगह से टूट जाता है। तो इससे बचने के लिए एक छोटा सा जुगाड़ आप कर सकते हैं। हमारे घर में जो बेकार हो चुकी बॉटल्स के ढक्कन होते हैं, अक्सर हम इन्हें बॉटल के साथ फेंक दिया करते हैं, लेकिन ये जो ढक्कन होते हैं ये बहुत ही काम के होते हैं। तो इस पर क्यों ना लगा दी जाए एक डबल टेप, और जो फालतू डबल टेप है उसको साइड से हम काट लेते हैं और जहाँ पे दीवार पे जो निशान बन चुका है ना इस दरवाजे की वजह से, वहाँ पे इसको लगा देते हैं। अब इसके बाद ये दरवाज़ा कभी भी दीवार से नहीं टकराएगा और ना ही हमारी दीवार ख़राब होगी। तो अगर आपके घर में भी ऐसे ही दरवाजे से जुड़ी कोई दिक्कत है तो आप इस ट्रिक का यूज़ करिए। ये छोटा सा जुगाड़ है, आपको बेहद पसंद आएगा, है ना यूज़फुल सा हैक। चलिए दोस्तों फटाफट से देख लेते हैं अगली यूज़फुल ट्रिक को। तो आज वॉश बेसिन में मैं इस्तेमाल करने वाली हूँ इस तरीके के मेडिसिन के ढक्कन का। अक्सर हमारे घर में जो मेडिसिन बेकार हो जाती हैं उनके ऊपर इस तरीके के ढक्कन ज़रूर लगे होते हैं और हम जब मेडिसिन ख़राब हो जाती है या ख़त्म हो जाती है तो उसको फेंक दिया करते हैं, लेकिन इनका यूज़ करके आज हम बहुत ही बढ़िया डेकोर बनाएंगे जो कि हमारे वॉश बेसिन में चार चांद लगा देगा। तो यहाँ पर ये जो सारे ढक्कन है ना, इसको इस तरीके से सेट कर लेना है और डबल टेप की मदद से यहाँ पे इन सबको ऐसे बढ़िया तरीके से चिपका देना है।
जिससे कि ये एक बहुत ही अच्छा डेकोर बन के एक फ्लावर जैसा तैयार हो जाएगा। इसके बाद हम इस्तेमाल करेंगे इसका अपने वॉश बेसन के अंदर। तो देखिए दिखने में ये कितना ज़्यादा खूबसूरत लगता है और यहाँ पर हम इस्तेमाल करने वाले हैं इसे वॉश बेसन के ऊपर। अक्सर जब कभी भी हम वॉश बेसन में हाथ धोते हैं तो साबुन का इस्तेमाल करते हैं और साबुन को हम यहाँ इसके ऊपर रख देंगे, जिससे ये देखने में भी खूबसूरत लगेगा और साथ ही साथ आपका जो साबुन है ना वो भी नहीं गलेगा, क्योंकि इसका जो पानी होता है साबुन का वो इस ढक्कन के अंदर आ जाएगा, जिसको आप आराम से चेंज कर सकते हैं और आपका साबुन भी लॉन्ग टाइम तक चलेगा। तो है ना यूज़फुल सा ट्रिक। इस चीज़ को अक्सर हम बाहर से ख़रीद कर लेकर आते हैं, लेकिन आप छोटा छोटा जुगाड़ करके इसे घर में बहुत आसानी से बना सकते हैं। तो I hope कि आपको ये वाला ट्रिक भी बेहद पसंद आया होगा। अगली ट्रिक देखने से पहले फटाफट से दोस्तों कमेंट करके बताइए कि आप इस वीडियो को अभी कहाँ से देख रहे हैं, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरी वीडियो लोगों को कहाँ कहाँ तक पसंद आ रही है। अगली ट्रिक आती है दोस्तों हमारी यहाँ पर कपड़े को लेके। कई बार घर में अलमारी होते हुए भी कपड़े इतने ज़्यादा हो जाते हैं कि अलमारी के अंदर भी नहीं आते हैं, जिसके लिए कई बार हम परेशान हो जाते हैं कि कपड़ों को किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करें। लेकिन आप सिर्फ एक रील की मदद से अपने घर के ढेर सारे कपड़ों को बहुत ही बढ़िया तरीके से एक जगह पर ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको कोई भी एक रील ले लेनी है। तो मैं यहाँ पे इस धागे को निकाल देती हूँ। तो आज हम यहाँ रखने वाले हैं सिर्फ एक रील के अंदर ढेर सारे कपड़ों को। यहाँ पर आपको ना चाकू से इनको छोटे-छोटे पीस में ऐसे काट लेना है। तो मैंने यहाँ पर छः से सात पीस में इसको बना लिया है। अब इसके अंदर रखेंगे हम ढेर सारे कपड़ों को, लेकिन किस तरीके से, उसके लिए हमें यहाँ पे दो डोरी चाहिए लंबे साइज़ में, एक ही जैसी साइज़ की। तो यहाँ पर मैंने ये दो डोरी ले ली हैं। अब सबसे पहले एक डोरी के हिस्से पे यहाँ पे दोनों को मिला के ना गांठ लगा देनी है, ताकि ये बिल्कुल भी ना खुले, क्योंकि हमें इसमें ढेर सारे कपड़े रखने हैं तो मजबूती से इस पे गांठ एक लगानी ज़रूरी है। उसके बाद जो उसका दूसरे वाला सिरा है ना, इन दोनों डोरियों को ऐसे मिला देना है। अब यहाँ पे जो हमने रील के छोटे-छोटे यहाँ पे पीस बनाए थे वो इसके अंदर डाल देने हैं, जिससे कि आपके घर के ढेर सारे कपड़े ना इन सब के अंदर आ जाएंगे और आपको झंझट भी नहीं होगी। अगर आपके घर में अलमारी नहीं है या ख़राब हो गई है तो आपको अलमारी ख़रीदने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपके सारे कपड़े इसके अंदर आ जाएंगे। और इस तरीके से ये जितने भी रील के हिस्से थे इनको इस तरीके से मैंने इनमें डाल दिया है। अब ये जो वाला कॉर्नर है ना, इस पर भी हमें गांठ लगा देंगे, जिससे कि ये सारे रील के जो छोटे-छोटे पीस है ना, ये बिल्कुल भी बाहर नहीं निकलेंगे। और इसे हैंग करने के लिए मैंने यहाँ पर एक रबड़ बैंड लगा दिया है। इसे हैंग कर दीजिए आप घर के किसी भी कोने में, कहीं पर भी, जहाँ भी आपको पसंद हो। और जो भी आपके कपड़े हैं, जैसे कि मेरा यहाँ पर सूट है और प्लाजो है, तो इसको भी मैं इस तरीके से यहाँ पे हैंग कर दूँगी। इसके बाद आपके जितने भी घर के सारे कपड़े होंगे, छोटे बड़े बच्चों से लेकर जीन्स है, पैंट है, टी शर्ट है, साड़ियाँ हैं, वो सब आप इसके अंदर बहुत आराम से हैंग कर सकते हैं। इसके लिए आपको अलमारी की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, बस एक रील चाहिए और आपको दो डोरी चाहिए बड़े साइज़ की। जैसे भी आपको पसंद हो, जितना ज़्यादा कपड़े आपको रखने हो उतने बड़े साइज़ की आप डोरी ले लीजिएगा। और यहाँ पे बस इस तरीके से आप ढेर सारे कपड़े एक ही बार में हैंग कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सात से आठ जोड़ी कपड़े कम से कम इसके अंदर हैंग कर दिए हैं, जो देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है और ये कपड़े मैसी भी नहीं लगते हैं, इधर उधर बिखरते भी नहीं हैं। और इसकी सबसे अच्छी बात है कि आपको ना कहीं से भी कोई चीज़ ख़रीद के लेके आने की ज़रूरत नहीं पड़ती, घर में ही आप छोटा सा जुगाड़ कर सकते हैं। और जब कभी भी कोई कपड़ा हम निकालते हैं ना तो अक्सर अलमारी में बाकी कपड़े बिखर जाते हैं, तो ऐसा भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। अगला यूज़फुल हैक आता है दोस्तों हमारे यहाँ पे गाजर को लेके। जब कभी भी हम गाजर लेके आते हैं ना तो अक्सर हम इसको काटने के लिए, छीलने के लिए पिलर और चाकू का इस्तेमाल करते हैं, जिससे कि हमारी काफ़ी ज़्यादा गाजर ना ऐसे ही वेस्ट हो जाती है छिलकों के ज़रिए। तो यहाँ पर आप ना बहुत पतले पतले छिलकों को निकाल सकते हैं, गाजर को छील सकते हैं सिर्फ मेडिसिन का इस्तेमाल करके। तो अक्सर हमारे घर में जब मेडिसिन एक्सपायर हो जाती है तो हम फेंक दिया करते हैं, लेकिन जो मेडिसिन की ये ढक्कन है ना, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं आप अपनी गाजर को छीलने के लिए। तो सबसे पहले जब कभी भी मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे तो इसको अच्छे से ढक्कन को धो लेना है। उसके बाद आप देखेंगे कितना ही बहुत ही बढ़िया तरीके से गाजर हमारी छील जाती है और इसके लिए हमें किसी चाकू की या पिलर की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है और बहुत आसानी से ये ढक्कन ही इतनी सारी गाजर को छील सकता है। इसके अलावा हमारा जो ये पैरासीटामोल का पत्ता होता है, जो से इतनी तरीके की हमारे घर में मेडिसिन होती है ना, वो भी बहुत ही बढ़िया तरीके से एक चाकू का ही काम करती हैं। और इस तरीके की चाहे गाजर है, खीरा है, मूली है, तो इन सब चीज़ों को आप बहुत ही बढ़िया तरीके से छील सकते हैं।
तो दोस्तों इस
वीडियो में बताए गए जितने भी हैक्स हैं ये लाइफ टाइम तक आपके काम आने वाले हैं।
तो दोस्तों ये कुछ छोटे-छोटे ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स हैं जिसका इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपकी लाइफ तो आसान होती ही है, साथ ही साथ आपके घर के काम भी बेहद आसान हो जाते हैं। और इन सारे ट्रिक्स के ऊपर किसी तरीके का कोई भी फालतू खर्चा नहीं होता है। उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ, कुछ नए नए टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।